कैसे हो प्यारे विद्यार्थियों, स्वागत है आप सभी का आपके ही अपने YouTube channel friend of student में। इस वीडियो क्लास में हम प्रश्नावली तीन दशमलव तीन के तीसरे सवाल का चौथा भाग सॉल्व करेंगे। फर्स्ट, सेकंड और थर्ड पार्ट हम लोगों ने सॉल्व कर लिए हैं और इन तीनों सवालों के लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए हैं। तो यहाँ सवाल है, एक नगर में टैक्सी के भाड़े में एक नियत भाड़े के अतिरिक्त चली गई दूरी पर भाड़ा सम्मिलित किया जाता है। दस किलोमीटर दूरी के लिए भाड़ा एक सौ पाँच रुपये है तथा पंद्रह किलोमीटर के लिए भाड़ा एक सौ पचपन रुपये है। नियत भाड़ा तथा प्रति किलोमीटर भाड़ा क्या है? एक व्यक्ति को पच्चीस किलोमीटर यात्रा करने के लिए कितना भाड़ा देना होगा? तो इस सवाल में हमें टैक्सी का नियत भाड़ा निकालना है। नियत भाड़े से मतलब है फिक्स किराया, ऐसा किराया जो आपको देना ही देना है, ठीक है। तो एक तो हमें टैक्सी का नियत भाड़ा निकालना है, दूसरा हमें प्रति किलोमीटर भाड़ा निकालना है। प्रति किलोमीटर भाड़े का मतलब है कि एक किलोमीटर की यात्रा करने में कितना किराया देना होगा, ठीक है। और साथ ही हमें 25 किलोमीटर यात्रा करने के लिए कितना भाड़ा देना होगा ये भी निकालना है, ठीक। तो थोड़ा सा हम सवाल को समझते हैं। देखो, सवाल में हमसे बोला है कि एक टैक्सी का किराया दो प्रकार का है। एक तो नियत भाड़ा यानी फिक्स किराया है। अगर आप टैक्सी से यात्रा करते हो तो आपको एक फिक्स किराया देना ही देना पड़ेगा, और इसके अलावा आप जितनी भी दूरी तय करेंगे इसका भी आपको किराया देना होगा। तो टैक्सी का दो प्रकार का किराया हो जाता है, एक तो फिक्स किराया हो जाता है, दूसरा जितनी दूरी आपने तय की है वो किराया, ठीक है। तो इस प्रकार से कुल मिलाकर टैक्सी का किराया हो जाता है। दस किलोमीटर दूरी के लिए भाड़ा एक सौ पांच रुपए है। इसका मतलब क्या है, इस एक सौ पांच रुपए में दो किराए हैं, एक तो टैक्सी का फिक्स किराया है इसमें, और दूसरा दस किलोमीटर की दूरी तय की गई है, तो इस दस किलोमीटर की दूरी तय करने का किराया भी एक सौ पांच रुपए में शामिल है, ठीक है। इसी प्रकार से पंद्रह किलोमीटर के लिए भाड़ा एक सौ पचपन रुपए है, तो इस एक सौ पचपन रुपए में भी दो किराए हैं, एक तो टैक्सी का फिक्स किराया है, दूसरा ये जो पंद्रह किलोमीटर की दूरी तय की गई है इसका किराया भी इसमें शामिल है, ठीक है। तो इस प्रकार से ये कुल मिलाकर किराया हो जाता है एक सौ पचपन। अब देखो इस सवाल को हम सॉल्व कैसे करेंगे। हम टैक्सी का नियत भाड़ा यानी फिक्स किराया मान लेंगे एक्स, और प्रति किलोमीटर भाड़ा मान लेंगे हम वाई, और यहां से दस किलोमीटर दूरी के लिए भाड़ा एक सौ पांच है, यहां से हम पहली समीकरण बनाएंगे, और पंद्रह किलोमीटर के लिए भाड़ा एक सौ पचपन रुपए, यहां से हम दूसरी समीकरण बनाएंगे। इस प्रकार से हमारे पास दो रैखिक समीकरणें हो जाएंगी, यानी समीकरणों का एक युग्म हो जाएगा, और इस युग्म को हम प्रतिस्थापन विधि से हल कर लेंगे, और हल करने पर हमें नियत भाड़ा और प्रति किलोमीटर का भाड़ा हमें मिल जाएगा। जब हमें नियत भाड़ा और प्रति किलोमीटर का भाड़ा मिल जाएगा तो हम 25 किलोमीटर यात्रा करने के लिए कितना भाड़ा देना होगा ये बहुत आसानी से निकाल लेंगे। तो चलिए सवाल को सॉल्व करते हैं, बाकी की चीजें मैं आपको सवाल सॉल्व करते हुए समझा दूंगा, सवाल आपको अच्छे समझ में आ जाएगा।
तो स्टूडेंट्स, हमें टैक्सी का नियत भाड़ा यानी टैक्सी का फिक्स किराया एक्स मान लेना है और प्रति किलोमीटर भाड़ा यानी एक किलोमीटर दूरी तय करने का किराया बाई मान लेना है। अब हम प्रश्नानुसार समीकरण बना लेते हैं। तो देखो समीकरण हम कैसे बनाएंगे। प्रश्न में सबसे पहले हमें 10 किलोमीटर दूरी तय करने का भाड़ा दिया है। तो देखो 10 किलोमीटर दूरी तय करने का भाड़ा कितना हो जाएगा। हमने टैक्सी का नियत भाड़ा माना है एक्स और एक किलोमीटर दूरी तय करने का भाड़ा माना है हमने वाई। तो अगर हम 10 किलोमीटर दूरी तय करते हैं तो हमें कुल कितना भाड़ा देना होगा। सबसे पहले तो हमें टैक्सी का नियत भाड़ा देना होगा जो कि है एक्स, फिर प्लस में हमें 10 किलोमीटर दूरी तय करने का भाड़ा भी देना होगा। तो एक किलोमीटर दूरी तय करने का भाड़ा बाई है तो 10 किलोमीटर दूरी तय करने का भाड़ा कितना हो जाएगा, 10 बाई हो जाएगा। तो कुल मिलाकर हमें एक्स प्लस दस बाई इतना देना होगा भाड़ा। ये हो जाता है 10 किलोमीटर दूरी तय करने का कुल भाड़ा। इसमें टैक्सी का नियत भाड़ा और 10 किलोमीटर दूरी तय करने का भाड़ा ये दोनों ही शामिल हैं। तो कुल मिलाकर हो जाता है ये 10 किलोमीटर दूरी तय करने का भाड़ा, ठीक है। और ये सवाल में हमें दिया है 105, तो बराबर में आ जाएगा 105। क्यों? क्योंकि दोनों ही 10 किलोमीटर दूरी तय करने का भाड़ा है, ठीक है। तो ये आपस में हो जाएंगे बराबर। तो यहां से हमें मिल जाती है फर्स्ट समीकरण। इसी प्रकार हम सेकंड समीकरण बनाएंगे। बाद में सवाल में हमें 15 किलोमीटर दूरी तय करने का भाड़ा दिया है, ठीक है। तो देखो 15 किलोमीटर दूरी तय करने का भाड़ा कितना हो जाएगा। सबसे पहले तो आपको टैक्सी का नियत भाड़ा देना है, फिर प्लस 15 किलोमीटर दूरी तय करने का भाड़ा देना है। तो 15 किलोमीटर दूरी तय करने का भाड़ा कितना हो जाएगा, 15 बाई, क्योंकि एक किलोमीटर दूरी तय करने का भाड़ा बाई है तो 15 किलोमीटर दूरी तय करने का भाड़ा 15 बाई। तो ये हो जाता है कुल भाड़ा, यानी 15 किलोमीटर दूरी तय करने का कुल भाड़ा, जिसमें टैक्सी का नियत भाड़ा है और 15 किलोमीटर दूरी तय करने का भाड़ा है, ठीक है। और ये सवाल में हमें दिया है 155, तो बराबर में आ जाएगा 155। क्यों? क्योंकि दोनों ही 15 किलोमीटर दूरी तय करने के भाड़े हैं, तो ये आपस में बराबर हो जाएंगे। और यहाँ हमें मिल जाती है सेकंड समीकरण, ठीक है। अब इसको हम प्रतिस्थापन विधि से हल कर लेते हैं। तो प्रतिस्थापन विधि में हम क्या करते हैं, दोनों में से कोई एक समीकरण ले लेते हैं, चाहे फर्स्ट ले लीजिए चाहे सेकंड। तो यहाँ हम सेकंड समीकरण ले लेते हैं, ठीक है। समीकरण सेकंड से, तो ये है x प्लस पंद्रह वाई बराबर एक सौ पचपन। अब यहाँ हमें या तो x का मान y के पदों में निकाल लेना है या फिर y का मान x के पदों में निकाल लेना है। तो हम x का मान y के पदों में निकाल लेते हैं, ठीक है। तो x का मान y के पदों में निकालने के लिए हमें क्या करना होगा, प्लस पंद्रह वाई की साइड चेंज कर लेनी है, तो हमें x का मान y के पदों में मिल जाएगा। तो यहाँ हमारा रहेगा x और बराबर में है एक सौ पचपन, प्लस पंद्रह वाई की साइड चेंज करेंगे तो इसका चिन्ह बदल जाएगा, ये हो जाएगा माइनस का पंद्रह वाई। तो यहाँ से हमें x का मान मिल जाता है एक सौ पचपन माइनस पंद्रह वाई, इसको हम बोल देते हैं थर्ड समीकरण, ठीक है। अब हमें x का मान समीकरण फर्स्ट में रख देना है, तो यहाँ हम लिख लेते हैं।
समीकरण फर्स्ट में x बराबर एक सौ पचपन माइनस पंद्रह वाई प्रतिस्थापित करने पर, प्रतिस्थापित करने का मतलब है कि हमें x का मान समीकरण फर्स्ट में रख देना है। तो समीकरण फर्स्ट है x प्लस दस वाई बराबर एक सौ पाँच, यहाँ हम x का मान एक सौ पचपन माइनस पंद्रह वाई रख लेते हैं, ठीक है। तो x के स्थान पर हमें लिख लेना है एक सौ पचपन माइनस पंद्रह वाई और प्लस दस वाई है तो प्लस दस वाई भी लिख लेते हैं और बराबर है एक सौ पाँच, ठीक है। पंद्रह वाई ये माइनस में है और दस वाई प्लस का है, दोनों वाई के पद हैं, चिन्ह अलग अलग हैं तो आपस में घट जाएगा, ठीक है। इन दोनों को आपस में हम घटा लेंगे और 155 की साइड चेंज कर लेंगे, ठीक है। तो पंद्रह बाई में से दस बाई को घटाएंगे तो हमें क्या मिलेगा, माइनस का पांच बाई। माइनस का क्यों मिलेगा, क्योंकि हमने 10 को किस में से घटाया, 15 में से घटाया और 15 से पहले माइनस का चिन्ह है तो माइनस का पांच वाई बचेगा, ठीक है। और बराबर है इधर 105, ठीक। 155 की साइड चेंज करेंगे, ये इधर प्लस का है तो इधर आकर हो जाएगा माइनस का 155, ठीक है। अब हमें माइनस पाँच की भी साइड चेंज कर लेनी, तो हमें बाई मिल जाएगा, तो बाई बराबर इन दोनों को हमें क्या करना है, घटा लेना है। 155 माइनस का है, 105 प्लस का है, अलग अलग चिन्ह है, घट जाएगा। 155 में से 105 को घटाएंगे तो मिलेगा हमें माइनस का 50, ठीक है। और इसके बटे में आ जाएगा माइनस पाँच, माइनस से माइनस कैंसिल हो जाएगा, पाँच से पचास दस बार में कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। तो हमें बाई बराबर मिल जाता है दस। बाई क्या है, बाई है प्रति किलोमीटर भाड़ा, ठीक है। तो यहां हमें प्रति किलोमीटर भाड़ा मिल जाता है जो कि है दस रुपए। अब हमें x का मान निकाल लेना है, तो x का मान हम कैसे निकालेंगे, y का मान हम समीकरण थर्ड में रख देंगे तो हमें x का मान मिल जाएगा, ठीक है। यहां लिख लेते हैं समीकरण थर्ड में y बराबर दस रखने पर, समीकरण थर्ड है x बराबर एक सौ पचपन माइनस पंद्रह वाई, ठीक है। y का मान हमें दस रख लेना है, तो एक सौ पचपन माइनस पंद्रह गुणा y का मान दस, तो हमें मिलेगा एक सौ पचपन हमारा सेम रहेगा, ठीक है। और पंद्रह गुणा दस ये हो जाएगा माइनस का एक सौ पचास, ठीक है। एक सौ पचपन में से एक सौ पचास को हटाएंगे तो हमें मिलेगा पाँच, ये हो जाता है x का मान। और x क्या है, x है टैक्सी का नियत भाड़ा, तो यहाँ हमें एक आंसर मिल जाता है, टैक्सी का नियत भाड़ा पाँच रुपये और प्रति किलोमीटर भाड़ा दस रुपये। तो यहाँ हमारा एक आंसर हो जाता है। अब हमें पच्चीस किलोमीटर यात्रा का भाड़ा निकाल लेना है, ठीक है। पच्चीस किलोमीटर यात्रा करने का भाड़ा ये कितना हो जाएगा, सबसे पहले तो हमें टैक्सी का नियत भाड़ा देना है जो कि हमें मिला पाँच रुपये, और प्लस में पच्चीस किलोमीटर की दूरी तय की गई है तो इसका भी भाड़ा देना होगा। एक किलोमीटर दूरी तय करने का भाड़ा हमें मिला दस रुपये, तो पच्चीस किलोमीटर दूरी का भाड़ा कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा दस गुणा पच्चीस, ठीक है।
तो पाँच प्लस दस गुणा पच्चीस यानी दो सौ पचास, दोनों को जोड़ लेते हैं, ये हो जाएगा दो सौ पचपन। ये हो जाता है पच्चीस किलोमीटर दूरी तय करने का भाड़ा। तो यहाँ हमें अपने तीनों आंसर्स मिल जाते हैं, ठीक है। यानी टैक्सी का नियत भाड़ा पाँच रुपये हो जाता है और प्रति किलोमीटर भाड़ा दस रुपये हो जाता है और पच्चीस किलोमीटर यात्रा करने का भाड़ा हो जाता है दो सौ पचपन रुपये। यहाँ हमारा आंसर कंप्लीट हो जाता है। तो उम्मीद है सवाल आपको समझ में आ गया होगा। मिलते हैं अपने अगले वीडियो क्लास में।